तो आज हम पढ़ने वाले हैं IPC indian penal code, भारतीय दंड संहिता 1860 1860। ऑथर, लेखक आप कह सकते हो डॉक्टर basantilal babel। और ये बुक है लेटेस्ट एडिशन 2020 का। और क्योंकि ipc में अभी देखा जाए तो कई सारे संशोधन हुए हैं, क्योंकि पहले जम्मू एंड कश्मीर में ipc अप्लाई नहीं होता था, बट जब से आर्टिकल 370, अगर आपने कश्मीर फाइल से देखा होगा, जब से वो रिमूव हुआ है तो अब जम्मू एंड कश्मीर में भी ये लॉ एप्लीकेबल होता है। फर्स्ट पेज में हमें इसका रिव्यू देखने को मिल जाता है, जिसमें खेती सिंह राठौड़, जो कि संसदीय कार्य विधि मंत्री है राजस्थान जयपुर में, उन्होंने बताया है कि ये वो न्यायाधीश, अभिवक्ता, पत्रकार और जो लॉ स्टूडेंट है उनके लिए बहुत यूज़फुल हो सकता है। और हिंदी में यह बुक बहुत इजी, सरल भाषा में आपको ये बुक मिलता है। तो आज से हम इस बुक को स्टार्ट कर रहे हैं। डे वन है और डे वन हमेशा होना चाहिए मोटिवेशन के लिए, चाहे कॉलेज या स्कूल में जब भी किसी नए चीज़ की शुरुआत करते हैं तो वो मोटिवेशन से करते हैं, जिससे हमें पढ़ाई या फिर बुक पढ़ने में भी हमें मोटिवेशन मिलता है। तो आगे लेखक अपने बुक में बताते हैं कि इस बुक को 4 दशक मतलब 40 साल हो चुके हैं। ipc में नए होने वाले अपडेट्स के बारे में बताया। नेक्स्ट पेज में उन्होंने पेज में हमें ऑथर बताते हैं। आ, मुझे कुछ बातें जो इस बुक में अच्छी लगी उसे भी हाईलाइट कर देता हूँ मैं, कि ignorance of law is no excuse. ये कोट मुझे बहुत अच्छा लगा कि बाय चांस अगर एग्जांपल के लिए मैं बोल रहा हूँ, अगर आपने अपने दोस्त को बाइक दिया और उसने उसका एक्सीडेंट कर दिया, तो भले आपको लॉ पता ना हो कि आपको अपने दोस्त को ऐसे बाइक नहीं देना चाहिए, या फिर अगर आपको लॉ भी पता ना हो, लेकिन उसमें सफ़र आप ही को करना पड़ेगा। अगर आप बाय चांस कोई गलती करते हो, अगर आपको लॉ पता ना हो, तो आप उस चीज़ से नहीं बच सकते। आगे ऑथर कहते हैं कि हर व्यक्ति से विधि की ज्ञान की अपेक्षा नहीं की जा सकती। ऐसा नहीं, नहीं कहा जा सकता कि हर किसी को लॉ की नॉलेज हो, बट कोई व्यक्ति केवल यह कह के कि उसे विधि का ज्ञान नहीं था या गलती और त्रुटि अथवा अपकार्य से नहीं बच सकता। फिर दंड संहिता जैसे विधि के, जिससे हमारे दैनिक जीवन से निकट संबंध है, तो उसकी ज्ञान की अनिवार्यता अपेक्षा की जाती है कि अगर कोई भी, अगर आम आदमी भी है तो कम से कम उन्हें ipc ये बुक ये पढ़ना चाहिए या फिर सुनना चाहिए, जैसे अभी आप सुन रहे हो, कम से कम आपको इसकी नॉलेज होनी चाहिए, ऑथर का कहना है। और इसे हम आसानी से हिंदी भाषा में आपको पहुंचाएंगे। और एक चीज़ मुझे इस बुक में अच्छा लगा कि जब आप पढ़ लोगे तो एंड में आपको प्रॉब्लम्स मतलब समस्याएं और लीडिंग वाद और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मिलेंगे, जो कि लॉ स्टूडेंट के लिए बहुत यूज़फुल होगा। आगे जाने पर हमें अब हम आ जाते हैं टेबल ऑफ कंटेंट, विषय सूची में। इस बुक में ipc में आपको 3 भाग मिलेगा। पहला भाग में मतलब part+1 में आपको छः चैप्टर्स मिलेंगे। चैप्टर्स मतलब अध्याय। इस बुक में आपको तीन पार्ट्स मिलेंगे, तीन भाग मिलेगा। पहले भाग में आपको छः अध्याय मतलब छः चैप्टर्स आपको इस बुक में मिलेंगे, जिसमें आपको इतिहास, nature of crime, element of crime, classification, stages, parties and nature of crime. इसमें आपको right conferred and accused and remainings और कॉजेज ऑफ क्राइम छः चैप्टर्स मिलेंगे। जैसे कि आप देख रहे हो भाग दो में आपको कंप्लीट तेईस चैप्टर्स, तेईस अध्याय मिलेंगे, जिसमें आपको कंप्लीट ipc के बारे में बताया जाएगा। इसमें पाँच सौ ग्यारह धाराएं भी आपको मिल जाएंगे। और जो लास्ट भाग होगा थर्ड पार्ट, उसमें आपको समरी के साथ साथ इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन और उसके आंसर, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर भी मिलेंगे। उसके बाद अंतर, प्रॉब्लम, समस्याएं और उसके वाद, प्रमुख वाद, प्रमुख प्रमुख वाद भी आपको मिलेगा। तो नेक्स्ट video में हम भाग वन चैप्टर वन से शुरुआत करेंगे, history of IPC, history of penal code. इन सब जानकारी से आपको अच्छा आइडिया हो गया होगा कि ये बुक कैसा है। अगर आप खरीदना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।